नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम 1 अप्रैल के top5currentaffairs को क्विज के माध्यम से इंटरैक्टिव वे में सॉल्व करेंगे और उसको एक्सप्लेन भी करेंगे। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और ख़ुद भी साथ में सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। और दोस्तों, इस वीडियो का जो पीडीएफ है मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक डेडिकेटेड टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया हूँ, आप वहाँ जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उस चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, उस चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, उसमें डेली क्विज कराई जा, जा रही है जिसमें आपके जीएस के क्वेश्चन, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन और यूपी स्पेशल के क्वेश्चन जो है डाले जाते हैं। आप उसको डेली अभ्यास कर सकते हैं आगामी परीक्षाओं के लिए। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। हमारा पहला करंट अफेयर है, हाल ही में किस राज्य का 100% रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन का काम पूरा हुआ है? ऑप्शन देख लीजिए आप, A Assam, B Himachal Pradesh, C Haryana, D Goa. आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है सी हरियाणा। दोस्तों, हरियाणा राज्य में हंड्रेड फर्स्ट, हंड्रेड परसेंट जो है रेलवे का इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो चुका है, जिसकी जानकारी अभी हाल ही में रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने जो है ट्वीट के माध्यम से दी है। दोस्तों, रेलवे ने जो है अपना, अ, पूरा मतलब जो ब्रॉड गेज का उनका, अ, रेलवे लाइन है उसको जो है इलेक्ट्रिफिकेशन करने के लिए पूर्ण रूप से 100% दिसंबर 2023 का जो है लक्ष्य रखा है। और उस लक्ष्य को पूरा करने में जो है अभी प्रेजेंटली अगर हम बात करें तो 85% से ज़्यादा इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अ, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मंडल जो इंडियन रेलवे का मंडल है वो सबसे पहला मंडल है जो जिसको जो है जो, अ, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन जो है, अ, का जो टैग उसको प्राप्त हो चुका है। ठीक है, और इसके पहले दोस्तों उत्तर प्रदेश, अ, राज्य में भी जो है 100% इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो चुका है। तो ये सब कुछ पॉइंट है, आप ध्यान दीजिए। दोस्तों, हमारा अगला करंट अफेयर है, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन देख लीजिए आप, A Gujarat, B New Delhi, C Karnataka, D Andhra Pradesh. आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ए गुजरात। दोस्तों, गुजरात में यह जो है स्पेस सिस्टम डिज़ाइन लैब का उद्घाटन किया गया। और दोस्तों यह गुजरात में जो अहमदाबाद है, गुजरात में एक जिला है, वहीं पर मेनली किया गया है। और इन स्पेस, दोस्तों इन स्पेस क्या है पहले तो ये हम जान लेते हैं। दोस्तों इन स्पेस जो है यह जो है जो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है उसी में एक ऑटोनॉमस बॉडी है और इसको नवंबर 2020 में जो है बनाया गया था। ये दोस्तों एक as a single window, window काम करता है। अगर हम आपको बिल्कुल सामान्य भाषा में बताएं तो जिससे जो भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं अगर वो स्पेस, स्पेस सेक्टर में कुछ भी करना चाह रहे हैं, मतलब मान लीजिए उनको जो है सैटेलाइट भेजनी है या फिर सैटेलाइट बनाना है या उससे संबंधित कोई टेक्नोलॉजी अगर बनाना है तो उसकी पूरी स्वीकृति जो है दोस्तों वह इन स्पेस देता है। इन, इन स्पेस का फुल फॉर्म क्या है आप देख लीजिए यहाँ पर, Indian space, Indian national space program, promotion and authorisation centre. ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसका हिंदी में क्या अनुवाद है देख, देख लीजिए आप, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र, ठीक है। तो ये सब कुछ है, आप कभी कभी ऐसा फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं तो उसको आप ध्यान दीजिएगा। दोस्तों इनका मेनली यही काम जो हमने आपको बताया, क्योंकि देखिए हम जानते हैं कि जैसे यूएसए में देखिए तो जैसे उनके पास बहुत सारे प्राइवेट प्लेयर्स हैं जो अंतरिक्ष में भी भेज रहे हैं, जैसे आपको हम जानते हैं स्पेस एक्स देखिए, ठीक है, और भी कई उनके यहाँ प्राइवेट प्लेयर्स हैं जो अमेजोन हो गए, ये सब जो है स्पेस में जो है काफ़ी ज़्यादा वो योगदान दे रहे हैं। तो उसी दिशा में अगर हम बात करें तो जितने प्राइवेट प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे तो उतना एक तरीके से देखा जाए तो स्पेस सेक्टर में इंडिया जो है बूस्ट करेगा अपने आप को, ठीक है। मतलब विश्व में भी जो है हम जानते हैं अभी इस समय काफ़ी अच्छा काम कर रहा है इसरो, लेकिन उसके बाद अगर प्राइवेट प्लेयर्स भी उसमें अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे, रिसर्च और डेवलपमेंट करेंगे तो कहीं ना कहीं जो है उसमें संवर्धन ही होगा। तो ये सब जो है आप ध्यान दीजिएगा। दोस्तों हमारा अगला करंट अफेयर है, आईपीएल 2023 की ओपनिंग सेरेमनी किस स्टेडियम में आयोजित की गई? ऑप्शन देख लीजिए आप, A Wankhede stadium, B Narendra Modi stadium, C M Chinnaswamy stadium, D Rajiv Gandhi अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है बी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में दोस्तों अभी आईपीएल का मतलब जो सोलहवां आईपीएल का जो संस्करण है इसकी ओपनिंग सेरेमनी जो है अभी इकतीस मार्च से मतलब कल ही जो है शुरू हुई है। और दोस्तों इस बार तो इसमें हाँ जो आपका जो इनॉग्रेशन मैच था इसमें कौन कौन से दो टीमें मतलब खेली थी दोस्तों, गुजरात टाइटंस खेली थी और सीएसके खेली थी, जिसमें जो है गुजरात टाइटंस जो है इसमें विजेता घोषित की गई। और दोस्तों इस बार आईपीएल में सत्तर पूरे मैचेस खेले जाएंगे और दस टीमें हैं जिस जैसे कि हम जानते हैं, और दो जो, जो है इसमें बदलाव किए गए वो आप ध्यान दीजिएगा कि केकेआर मतलब जो कलकत्ता नाइट राइडर के जो कप्तान नए कप्तान बनाए गए हैं नीतीश राणा, और दिल्ली कैपिटल के नए कप्तान बनाए गए हैं डेविड वार्नर, ठीक है। तो क्योंकि केकेआर के पहले कौन कैप्टन थे? श्रेयस अय्यर, और दिल्ली कैपिटल के पहले कौन थे कैप्टन? ऋषभ पंत। तो दोनों इस समय इंजर्ड हैं, आप सभी जानते हैं। तो ये कुछ पॉइंट है, आप ध्यान दीजिए। दोस्तों हमारा अगला करंट अफेयर है जीपीटी चार क्या है? ऑप्शन देख लीजिए आप, ए नासा द्वारा बनाया गया एक robot, B spyware, C chatbot, D DRDO द्वारा बनाया गया क्वांटम कंप्यूटर। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है सी चैटबॉट। सो ये एक तरीके का चैटबॉट है, ये एआई मतलब एआई चैटबॉट है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा मतलब एक तरीके से है। और एक कंपनी है ओपन एआई जो है उन्होंने ही इसको बनाया है। इसके पहले उन्होंने chatgpT लॉन्च किया था। दोस्तों chatgpt जो है उन्होंने नवंबर 2022 में लॉन्च किया था। उसके बाद उसकी काफ़ी चर्चा हुई और काफ़ी सेक्टर्स में भी जो है और कई मतलब अलग-अलग कंपनियां भी जो है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ने भी लॉन्च तो का तो ये है एक्चुअली, माफ़ करिएगा, ये माइक्रोसॉफ्ट का ही एक तरीके से पेरेंट कंपनी है। इसके अलावा गूगल ने भी लॉन्च किया और भी कई कंपनियाँ थी जो लॉन्च की है। तो दोस्तों ये जो आपका जो ये chatgpt है ये क्या है, अगर वो जान लेंगे तो ये जीपीटी आप फोर जान लेंगे। देखिए इसमें जैसे हम अभी जान, जानते हैं जो ट्रेडिशनली गूगल का यूज़ करते थे हम लोग, उसमें कोई भी चीज़ सर्च करना हो तो फिर उसमें सर्च करिए, फिर उसके बाद किसी साइट ओपन करिए, फिर उसके बाद आपको उसका उत्तर मिलता था।
और तो लेकिन इसमें क्या है, chatgpt क्या है, आप एक तरीके चैट बोट टाइप का है, मतलब इसमें चैट कर सकते हैं, इसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे कोई किसी भी टॉपिक से आप मतलब रियल टाइम बेसिस पे, मतलब आप किसी ए से आपको मान लीजिए ए से आपको लिखना है उस पर आप कर सकते हैं, या फिर कोई भी आंसर जानना है, किसी भी चीज़ की जानकारी लेनी है, कोई एडवाइस लेना है, वो सब चीज़ें आप इसे चैट बोर्ड से मतलब chatgpt से कर सकते हैं। और ये काफ़ी मतलब अच्छा है, काफ़ी प्रॉमिसिंग भी है। उसका ये दोस्तों जो ये जी पी टी फोर है उसका ये एडवांस वर्जन है, ठीक है। तो एडवांस वर्जन है, पहली बात तो ये आप जान लीजिए। और ये उससे देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर, कर सकता है। देखिए जैसे जो chatgpt था उसमें सिर्फ आप जो है मतलब टेक्स्ट ही मतलब टेक्स्ट मतलब ही शो करता था, फोटोज़ वगैरह नहीं शो करते थे। लेकिन जी पी टी फोर में दोस्तों फ़ोटोज़ वगैरह और वीडियोज़ वगैरह भी जो है उसमें शो, शो हैं, थोड़ा सा उससे काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। लेकिन जैसे जो chatgpt था वो फ्री में था, लेकिन दोस्तों जो ये जी पी टी फोर है ये फ्री नहीं है। अगर आप chatgpt प्लस का मेम्बरशिप लिए हैं तभी आप इसका मतलब कर सकते हैं, और शायद बीस डॉलर पर मंथ इसका कुछ मेंबरशिप का चार्ज है, ठीक है। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप ध्यान दीजिएगा। दोस्तों अगला करंट अफेयर है दोस्तों, ये पी सी एस दो, दो हज़ार और दो हज़ार तीन में क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन क्या है, भारत में सिकंदर की सफलता निम्न कारणों से थी। आ, क्या कथन देख लीजिए आप। उस समय भारत में कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी। दूसरा कथन है उसकी फौज बेहतर थी। तीसरा कथन है उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली। चौथा कथन है वह एक अच्छा प्रशासक था, ठीक है। नीचे दिए गए कोट को सही उत्तर से चयन कीजिए, ऑप्शन देख लीजिए आप दोस्तों। इसका जो सही उत्तर मैं आपको बताता हूँ, इसका जो सही उत्तर दोस्तों है बी, एक दो तीन। दोस्तों इसमें क्या है कि जो सिकंदर ने जब जो है तीन सौ छब्बीस बीसी में जो है जब भारत में उन्होंने अटैक किया था, तो उस समय मतलब उनकी क्या सफलता का कारण क्या था। देखिए उसमें तो कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, हम सभी जानते हैं, सबका अपना अपना राज्य डिवाइड था, वैसा पूरा एक भारतवर्ष टाइप का जो आज कंसेप्ट था वैसा नहीं था। तो ये तो पहला कारण सही है। दूसरा कारण दोस्तों है कि उसकी फौज बेहतर थी। दोस्तों वाकई में उसकी फौज काफ़ी बेहतर थी, ये भी एक कारण है। और तीसरा कारण है उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली, तो ये भी एक मतलब प्रमुख कारण था कि जो मतलब वहाँ पे शासक थे उन्होंने उन्होंने उसकी काफ़ी हेल्प की, तभी जो है वहाँ पे इंडिया में इन्वेट कर पाया था। लेकिन जो लास्ट वाला दोस्तों है वह एक अच्छा प्रशासक था। दोस्तों ये जो है कथन नहीं सही है, क्यों? क्योंकि दोस्तों वह इंडिया में जो है मतलब एक तरीके से देखा जाए तो जो उनके अच्छा मतलब अच्छे प्रशासक का जो मतलब जो भी उनका था वो पहले था, मतलब पहले जितने उन्होंने युद्ध जीते थे तो वो भले रहा होगा, लेकिन इंडिया में उनको ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिलता है। इसलिए एक वो दो और तीन कथन सही है, चौथा कथन नहीं सही है। तो ये हुआ आज तक कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।